असलाम लेकुम, मैं डॉक्टर मिस्पा मलेक, कंसल्टेंट गैनकॉलिजिस्ट हूँ, मैंने MBBS से 20 साल पहले King Edwards Medical College से किया, उसके बाद मैंने स्पेशलाइजेशन गैनी की फील्ड में किया, I am a कंसल्टेंट गैनकॉलिजिस्ट, मेरी स्पेशलिटी है हामला औरतों की केर, उन इसके अलावा, गैनी के मुख्टिब केसिस, जिसमें आजकल जो बहुत कॉमन है, वो पॉलिसिस्टिक ओवरीज है, इसी तरह अंडे दानियों में जो थैलियां और सिस्ट पन जाती हैं, उनकी मैनेजमेंट, और कैंसर जो के अंडा दानी और यूट्रस में होते हैं, बच् गैनेकालिजिस्ट जो हैं, वो फीमेल्स ही को डील करती हैं, क्योंकि फीमेल्स सि असोसियेट जाए जाये परिणिनसी के मसाइल है, वो ही डील करती हैं, लेकिछ झाट تक जैसे बांचपन के अलाज में, जो मर्दाना कमजोरी का अलाज है, वो उनकी खट अब तक वीमेल्स जहां मर्द की examination की नौबत आ जाए तब हमें असूलन उनको युरॉलिजिस्ट को रेफर कर देना चाहिए पिर वहां से युरॉलिजिस्ट की speciality शुरू जाती है देखिए बच्चियों को जो महवारी के दुरान तकलीफ होती है इसकी बहुत सारी वजुहात होती है जादा तर psychological वजुहात होती है उसके लिए बच्चियों को कांसल करें उनकी खुरात का ख्याल किया जाए आजकर जंक फूट से फरहेस करें उनकी सहत अच्छी हो और वो महवारी के दुरान थोड़ा रेस्ट करें बहुत जादा नहीं पिर भी अगर तकलीफ होती है तो हलकी कोई पेन के लेने में कोई हर्ज नहीं है आप अपनी गाइनकालिजिस्ट के पास जाएं और उनसे कहें कि वह आपको दर्द की दवायां दे 90% ऑफ हीमेर तो इसी तरहीं ठीक हो जाती है 10% ऑफ जो बच्चिया हैं उनमें कुछ सीरियस वजुहात हो सकती है जो कि अल्ट्र यह मुख्लिफ मिट्स हैं जो के हमारी सिसाइटी में इतने पुराने और इतने पके हैं कि मैं अपनी क्लिनिक में बहुत हाशा काउंसलिंग की बावजूद मुझे नहीं लगता कि मैं सही तरह से मुरीज को इन से दूर कर पाती हूं यह बिलकुल मिट्स हैं दवायां मुर मुरीजों के फाइदे के लिए बनी हुई हैं अगर वो सही डॉक्टर ने सही प्रिसकाइब की हैं और मरीज ने सही खाई हैं एक घर बैठे बैठे जो आप बगयर प्रिसक्रिप्शन के दवाईयां लेते हैं वह आपको जरूर नुकसान पहुंचा सकते हैं क्योंकि आपक दॉक्टर से बहतर नहीं जान सकते हैं इसलिए प्लीज डॉक्टर जब कोई आपको दवाई प्रिसकाइब करता है उस वक्त क्लैनिंग पर उसे पुरा सवाल जबाब करें अपनी पूरी काउंसलिंग करवाएं अपनी पूरी कंफूजन दूर करें लेकर एक दफ़ा जब क आपका जो किंकलूजन वो यह निकलता है कि अगर बच्चियों को पेन हो रही है या औरतों को कमर में दर्द महवारी के दौरान दर्द या और किसी किसम की दर्द हो रही है जो कि सिंप्ली रेस्ट करने से ठीक नहीं हो रही और आपको ठीक करने से उसमें इंप्रूब्मे लेंगी तो सिस्ट का एज से कोई तालुक नहीं है ये किसी वक्त भी बन सकती है और आम तर पर सिस्ट जो हैं वो बहुत नॉमल साइज की और बगेर किसी सिस्ट के नाम पर परशान होने की ज़रुवत नहीं है पहले ये रूल आउट कर्वाई वह यह जो नॉमली भी बन सकती है आप जो सिस्ट के साइज में बढ़े प्रॉब्लम क्रियेट का रही है उसका दवाईों से बहाज जो सकता है और उसका सर्जरी से भी अलाज हो सकता है देखिए बिमारी से घब रही है बिमारी के अलाज से घब रही है चाहे वो दवाईयों की सूरत में हो चाहे वो ऑपरेशन की सूरत में हो और इन केस अगर ऑपरेशन की जरूत पड़ भी जाती है तो आज कर जैसे मेरी स् सिस्टे निकाली जाती है इसमें कट भी नहीं आता ओपन भी नहीं होता बड़े-बड़े सीजेरियन टाइप के कट्स भी नहीं लगते हैं और आप कोई सिस्टे निजात हो सकती है अगर उसमें सर्जरी चाहिए तो अदरवाइस दवाइयों से भी अलाज हो सकता है इसी तरह पॉलिसिस्टिक ओवरीज हैं बहुत कॉमन है उसमें भी परशान होने की जुरूत नहीं है अपनी डॉक्टर के पास है यह दवाइयों से लाज कराई है अब तो 75% परसेंट में दवाइयों से ठीक हो जाती है वरना यही लेजर के थूरू उनका इंस्टेंटी लाज हो सकत है जो कि कोई मेजर सर्जरी देने हैं और मरीज को फॉरन राम आ जाता है अच्छा पॉलिसिस्टिक ओवरी से रिलेटेड जो जिल्द की ब्मारियां हैं जैसे चेहरे पे बाल आ जाना जैसे पिंपल्स आ जाना एक्नी हो जाना ऑईली स्किन हो जाना यह गैनकॉलिजिस्ट इन कोलाबरेशन विच स्किन स्पेशलिस्ट आपके मसले को हम हल कर सकते हैं लेकिन बेसिकली यह भी गैनकॉलिजिस्टी का मसला है इस स्किन प्रॉब्लम इस द्यूट अगर किसी को मेरे से कोई सवाल पूछना हो गैनी से रिलेटेड हमल से रिलेटेड कोई भी ओड़तों तो आप मरहम के प्लेटफॉर्म पर एकर मेडिकल कॉंप्लेक्स की साइट पर जाकर मेरे से कॉंटेक्ट कर सकते हैं कोई भी सवाल पूछ सकते हैं इंशाला इंस्टेंटली आपको जवाब मिलेगा